दोस्तों निरासा हर इंसान के जीवन में होती है चाहे वो कितना ही सफल इंसान हो निरास वो कभी न कभी होता ही है तो अभी आपकी स्टेडी चल रही है एक्जाम डेट एनाउंस हो गई है तो आपके भी अभी निरासा होती होगी क्योंकि कभी कभी क्या होता है जैसे आपके जो डेली प्रेक्टिस टेस्ट हैं उनमें मार्क्स कम आ गए या फिर आपका कभी मूड नहीं है पढ़ने का तब आप निराश हो जाते हैं और उस निराशा के छण में हमें मोटिवेशन की जरुत होती है मैं आपको बता दूँ कि मोटिवेशन हम तीन तरीके से हो सकते हैं सबसे पहले हमें मोटिवेट करते हैं अदर्स अदर्स का मतलब है इसमें रिलेटिव भी आगए हमारे इसके बाद में जो हमारे जो फूपा मोसा है वो सारे आगए तो यह इस प्रकार से वो हमें मोटिवेट करते हैं तो वो मोटिवेशन होता है अदर्स का मैं आपको बता दूँ कि आपके पैरेंट्स के अलावा आपके जो पैरेंट्स हैं भाही बैन हैं और टीचर हैं उनके अलावा आपको कोई मोटिवेट अंदर से दिल से नहीं करता है वह बाहर से आपको बोलते रहते हैं हाँ आपकी बाहर आपका सेलक्षन पक्का है नीट 21 आप करेंगे करेंगे लेकिन अंदर ही अंदर यह भी सोचते हैं कि या नहीं हो इस वार इसका नीट क्लियर नहीं हो तो ही ठीक रहेगा वह बाहर से जरूर बोलेंगे लेकिन अंदर से ऐसा ही होता है क्योंकि मैंने कभी मेरे जीवन में यह मैंले प्रैक्टीकल देखा origin में में जब मेरे बच्चे का सेलेक्शन हुआ था तभी मेरे साथ ऐसा ही हुआ था ई एक्जाम होल में जब बच्चा पेपर कर रहा है तो मैं ये आइडिया नहीं लगा रहा हूँ कि वो पेपर कर रहा होगा, अभी क्या कर रहा होगा, क्या नहीं लेकिन जो मेरे रिलेटिव है, मेरे दोस्त है, वो पहले ही हाँ अभी तो पाँच बजे तक paper है उसके बाद पाँच बजे बाद exam hall से आएगा उसके बाद में 6 बजे घर पहूंच आएगा 7 बजे answer की आ जाएगी 8 बजे तक हो चेक कर लेंगे हाँ 8 बजे मैं phone करके पूछूंगा क्या situation है आठ बजे phone आने लगते हैं से क्योंकि इस बार तो होगा नहीं कौन बंदगर के बैठ गया इस बार इसका स्लक्षन नहीं होगा तो बड़े मनिमन में उनके लड़ू फूटते हैं अगर भाइदवे आपने उनको यह बोल दे कि हाँ इस बार तो सलक्षन पका है तो समझो उनकी नानी मर जाती है तो इस के मोटिवेशन से आप दूर हैं क्योंकि यह जो रिलेटिव हैं यह आपको मोटिवेट नहीं बार से ही ऐसे बोलते कहीं कहीं तो डाइरेक्टली भी ऐसे बोल देते हैं कि आर आपने फिल्ट गल्ब चुन लिया है देखो वो फलां का बेटा है उसका हुआ नहीं है प्रकार के मोटिवेशन से दूर रहें इस प्रकार के मोटिवेशन से दूर रहें आप दूसरी बात हम करते हैं कि आपके जो पैरेंट्स और टीचर आपको मोटिवेट करते हैं वो आपका असली मोटिवेशन है लेकिन वो कितनी दिन तक मोटिवेट करेंगे एक मैने दो मै तक मोटिवेट करेंगे वही जिसी पीटी बातें कि बेटा आपका तो जरूर होगा सेलेक्षन आपके तो बाइलोजी में हंड्रेड में से आपके टीचर भी बोलेंगे की आप में वह पावर है आप इस नीट को करेंगे ही करेंगे बीट अपका इस बार हो तो आप उससे motivated होते हैं लेकिन कुछ समय के लिए motivated होते हैं तीसरा जो अहम motivation है वो है self-motivate ये आपको होना ही होना है और ये ही need 21 आपको crack करवाएगा इसमें आपकी असली जब्रत है मैंने पहले वाले वीडियो में भी बोला था कि जो बड़े बड़े motivational speaker है जो motivate करते हैं लोगों को वो खुद के लिए एक motivational वीडियो बनाते हैं जैसे मैंने पहले भी संदीप महेस्वरी का नाम लिया था वो खुद एक वीडियो तयार करके रखा है उसने self-motivation के लिए जो सुबह सुबह वो वीडियो देखता है तो आपको भी self-motivated रहना है तभी आप NEET में आपको इसके अलावा किसी की जौरत ही नहीं पड़ेगी अगर आप self-motivated हैं तो आपको किसी की जौरत ही नहीं पड़ेगी motivation की ये आप दो तरीके से अपने आपको self-motivate कर सकते हैं सबसे पहले तो pen and paper का तरीका है motivation का मुझे doctor बनना ही है आप ये अपने studying table है उस पे लगा के रखिए कि इस बार चाहिए कुछ भी हो मैंने doctor बनना है तो बनना ही है जब आप पड़ाई करेंगे उससे पहले आपके सामने ये लिखावा कि मुझे doctor बनना है तो आपको किसी motivation की जौरती नहीं है वो मैं doctor कैसे नहीं गवाँगा इस बार मैंने chance लेना ही लेना है दुनिया की कोई ऐसी ताकत नहीं है जो मुझे रोग सके दूसरा है auto self motivation ये मैं कर सकता हूँ मेरे अंदर ये power है दुनिया की दोस्तों मैं आपको बता दू दुनिया में ऐसी कोई चीज नहीं है जो इंसान नहीं कर सकता तो ये तो नीट क्या है आपकी दीवी एक्जाम है आपने कुछ गलतियां की थी 2020 में उन करते को सुधारना है क्यों नहीं हो सकता आप से नीट हो सकता है अराम से जो नीट क्रेक करता है बच्चा वह क्या उसके अलग दिमाग है वही दिमाग आपके भी है आप उससे बेतर कर सकते हैं 2020 में हो सकता है समय का ऐसा जो पढ़ाओ हो जो आप से नहीं हो पाया हो समय की ऐसी जो इच्छा थी वो नहीं कर पाए आप हो सकता है कई कारण हो सकते हैं लेकिन 2021 में आप कर सकते हैं आप शोर कर सकते हैं तो मैं तो आपको यही बोलूँगा कि आप self motivate रहें आप यह कर सकते हैं 21 कर सकते हैं, आपको किसी motivation की आवश्यकता नहीं है, आप अपने अंदर जो talent है, उसको बाहर निकालें, उसको आप समझें कि मैं ये कर सकता हूँ, और आप ये करेंगे, need 21 crack अवस्य ही करेंगे क्योंकि ऐसी कोई चीज नहीं है जो इंसान अगर ठान ले तो वो कर नहीं सकता है करना है need 21 crack करना है इसके लिए मैनत करनी है और यह जो आपके पास में जो साड़े 3 मैने का जो समय बचा है ये साड़े 3 मैने का समय ही जो है वो important है इसी में आप study करके अच्छी तरह से study करके आप need crack करेंगे तो मैं इसी आसा के साथ आप से ये आसा करता हूँ कि आप need 21 में crack करने के लिए अच्छी study करेंगे और वो क्षण का इंतजार करेंगे जब आप exam hall से बाहार निकलेंगे तो मैं इसी आसा के साथ आप से लेता हूँ विदा जैड़ी आप से लेता हूँ आप से लेता हूँ आप से लेता हूँ आप से लेता हूँ